आपनारा सबाई भालोतु पूरा एकदम तो मेरा साथ भुलिये भारत मता के भारत मता के सभा में हमारे बीच में उपस्तित हमारे उमीद्बार असोग पुरकाय जी हमारे जिला अध्धक्स नबेंदु नासकार जी अरुन जैना जी हरी किस्न दत्त जी कोशिक दाज जी नबारुन नायक जी दिपांकर जाना जी अजय कुमार रय जी विश्वरु भतसाई जी लाके सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना साथा हूँ कि दो हाजार पुनी सन में जब लोक्षभा सुनाव हुआ था मैं खुद मथूरापूर में था और मथूरापूर में मैं साइड दस से पुनहरा दिन में इहां में रुका था मेरा मालूम है दो हाजार सोड़ा सन में जो हमारे उमीदबार थे ये हमारे उमीदबार था तपन नसकर जी और उनको खाली सेश्वड हाजार भोट मिला था 66,000 लेकिन 2019 में हमारे जो पार्ठी थे स्यमा प्रसाद हलदार जी उनको पास लाग बाईज हाजार भोट मिला था मतलब पास साल में हमारा सत्तुर हजार से सारे पास लाग प्रमूशन होगिया था एकी बार में इस बार हमारा और प्रमूशन होगा और अस्वक पूरकाजी जीतेगा ही जीतेगा मैं ये विश्वास करता हूँ जीतेगा की नहीं जीतेगा जीतेगा की नहीं जीतेगा भाई और बहनों आप लोगों को मालूम है मोडी जी देश का प्रधान मंत्री बनने वाला है इस बार भारत का लोगों को ये तमन्ना है मोडी जी को सार्शो सित देना है कि सब लोगों ने ये मान कर सुका है कि मोडी जी प्रधान मंत्री बनेगा हमारे ममता डिदी बोलते है कि मोडी को सार्शो सित क्यों सही है कोंग्रेस भी पूछते है मोडी को सार्शो सित क्यों सही है मतलब अगर मोडी को 397 सिट मिलते है उनका कोई अपती नहीं है 397 में खुज है लेकिन 600 सिट मिलने से ही ओलोग नराज है मैं आप लोगों को बोलना साथा हूँ हमें 600 सिट क्यूं साहिए जब मोडी जी को 360 मिला तब मोडी जी ने अजुद्धा में राम मंदिर बनाया बनाया की नहीं बनाया राम लाला का प्रान प्रतिस्ता हुआ की नहीं हुआ अभी हमारे और दो मंदिर मठूरा अयुद्धा और कासी मठूरा में क्या हुआ था हमारे कृष्ण का जनम हुआ थे लेकिन कृष्ण का जनम भूमी में औरोंग जेब ने कृष्ण का जनम भूमी में ही साही इद्गा बना के राख दिया है और हमारे कासी में जो ज्यानबपी मस्जिद है, एक्शेली वो ज्यानबपी मंदिर था, मंदिर को तोरके औरोग जेप ने हमारे कासी में ज्यानबपी मस्जिद बनाया था मोडी जी को जब सार सो सिटे मिलेगे इस बार मोडी जी मथूरा में भी कृष्णा जनम्हुमी बनाएगा और कासी में भी ज्यान बापी मंदिर बनायागा फाई और बेहनों आज हमारे जो कस्मीर है ये कस्मीर दू तुक्रा में है एक तुक्रा भारत का साध है दूसरा तुक्रा पाकिस्तान का साध है स्यामा प्रसाथ मुखाड जी ने आर्टिकुल 370 हताने के लिए अपना जीवन बोलिदान दिया था हमने 372 हता दिया लेकिन एक कस्मीर अभी भी पाकिस्तान में है एक बार मोडी जी को सार्शो सित मिल जाते है हम पाकिस्तान में जो कस्मीर था है इसको भी हम भारत लेके आएगा ये भी हमारा वाडा है भाई और बहनों मोथुरापूर में कैसे पीएम अबास में घोटाला हो रहा है कैसे मोथुरापूर में पेर काट रहा है कैसे त्रिनमुल का लोग मोथुरापूर में अच्टासर कर रहा है इसका बारे में असोग जी ने आप लोगों को बताया भाई और बहनों परिशोडिन सुबे में जब क्यालकाटा आया था पहले मैं संदेश खाली गिया मैं पहले ही मैं सोशा कि संदेश खाली का बारे में एतना नियूज आ रहा है मुझको एक बार खुट संदेश खाली जाना साहिए मैंने संदेश खाली गिया और मा और बहनों से बात किया ओ लोगों ने जो बात बताया ना सुनके मन डुक से भर हो गिया ये लोगों का उपर संदेश खाली में आज मा का उपर वज्टासार हो रहा है बहनों का उपर वज्टासार हो रहा है जबर्डस्ती खर कबजा कर रहा है जबर्डस्ती महिलाओं का सन्मान का साथ खेलुआर कर रहा है किसने कर रहा है सेख साजहान जेसा गुंडा ने लेकिन ममता दीदी ने ये गुंडा का उपर कुछ एक्शन नहीं लेते हैं में काल कैलकटा में बटाया, अगर ये सेख साधाहान आसाम में होते थे, मैं 10 मिनित में उनका हिसाब साफ कर देते थे, मैं डस मिनिट में उनका हिसाब साफ कर देटे थे लेकिन आज दीडी को आपका भोट नहीं साहिए आज दीडी को हमारा भोट नहीं साहिए दीडी को खाली साधहन का भोट साहिए मैं दीडी को बोलना साथा हूँ अगर आप साधान का उपर एक्षन नहीं ले सकते हो तो साधान को 40-20 घंटा के लिए मेरा हाथ में दे दो मैं उनको असाम ले जाऊंगा और उनका हिसाब में बराबर कर दूंगा भाई और बेहनों आज दीदी ने क्या कर रहा है आपको मालूम है आपका जो मिठा पत्ता पान है ना यह आसाम में भी जाते हैं बहुत जाते हैं और बहुत अच्छा लगते हैं आप देखिये आसाम में पैट्रोल का डाम क्यतना रुपिया है और पोसिम मंगला में पैट्रोल का डाम क्यतना रुपिया है आप लोग कोई बटा सकता है मोथूरापूर में पेट्रोल का लिटर केतना रुपिया है एक सो चार रुपिया चे रुपिया मोथूरापूर में पेट्रोल का डाम एक सो से रुपिया एक सो चार रुपिया जो भी होगा होगा लेकिन आसाम में परसी मंगल एक बहुत बड़ा प्रदेज है मेरा एक चोता प्रदेज है लेकिन परसी मंगला में पेट्रोल का लीटर 104 रूपिया है और आसाम में पेट्रोल का लीटर खाली 90 रूपिया है 96 रूपिज है आप लोग देखिये मम्ताडी बोलते है कि बस्तू का डाम मरहा है लेकिन डाम किसने बर हुआ है आज असाम में डीजेल का डाम बेंगल से तीन रुपिया कम है पेट्रोल में साथ रुपिया कम है और डीजेल में तीन रुपिया डाम कम है लेकिन होना क्या सही था बेंगल में कम होना सही था आसाम में जदा होना सही था लेकिन आज उल्टा हो रहा है कारण मोडी जी लोगों को आसाम में बीजेपी सरकार है यूपी में बीजेपी सरकार है, मोडी जी लोगों को सस्ता में पेट्रोल डिजल दे रहा है और मम्तादी दी आप लोगों से 3-77 रुपिया एक लितर पेट्रोल में ज़्यादा दाम ले रहा है भाई और बेहनों ममतादी बोलते हैं मैं माताओ को लक्षमी भांदर डिया लक्षमी भांदर केतना रुपिया का था पहले था 500 रुपिया का है ना अभी 1000 रुपिया किया इलेक्षन का पहले लेकिन आसाम में लक्षमी भांदर केतना रुपिया मिलते हैं आसाम में लक्ष्मी भांदर सारे बारो सो रुपिया मिलते है पोस्सिम मेंगल में एग हजार रुपिया मिलता है और आसाम में लक्ष्मी भांदर सारे बारो सो रुपिया हर महिना मिलते है आप देखिए पोसिम मंगला एक बड़ा प्रदेज है असाम एक छोटा प्रदेज है लेकिन असाम में लक्षमी भंडर है सारे 1200 रुपिया का और पोसिम मंगला में हमारा लक्षमी भंडर है 1000 रुपिया हमारा जब बीजेपी सरकार आएगा पोसिम मंगला में हम लोग हर महिना लक्षमी भंडर तीन हजार रुपिया करने का काम करेगा तीन हजार रुपिया आज आप लोग देखिए अगर असाम में सारे बारो सो है यहां में तो धाई हजार होना ही साइए असाम चार गुना चोतार प्रदेज है वेज बेंगल से पोसिम मंगला से लेकिन अगर असाम सारे बारो सो रुपिया लक्षमी भंडर में देते है तो पोसिम मंगला तु तो धाई हजार देना साहिए असाम से ममता दीदी पेट्रोल का डाम जाड़ा लेते है डिजेल का डाम जाड़ा लेते है लेकिन लक्षमी भंडर कम देते है इसलिए विजेपी सरकार जब बनेगा हम आप लोगों को अन्नपुन्ना भंदार देगा तीन हजार रुपिया करके हम आप लोगों को अन्नपुन्ना भंदार देगा भाई और बेहनों हमारा पुस्सिम मांगला में लोगों को नोकरी नहीं मिलते है सक्री बक्री किसी को नहीं मिलते है गरीब को तो कुछ नहीं मिलते है हमारा साम में विजेबी का सरकार आया मोडी जी ने मुझे को बोला कि पहला साल में ही तुमको एक लाख नोक्री देना है और पास साल में तुमको दो लाख नोक्री देना है पहले मैं सोसा था कि मैं सकूंगा कि नहीं सकूंगा लेकिन आप लोगों का सिर्वाद में मैं पहला साल में ही एक लाक लोगों को सरकारी नोक्री देने का मैंने काम किया एक पैसा मैंने नहीं लिया सबको स्टेडियम में बुलाया और एक एक करके अपॉइंट्मेंट लेटर हाट में उठा दिया किसी से पैसा नहीं लिया कोई कोड केस नहीं हुआ लेकिन आस्पोसिम मैंगल में मंताडी खाली 23,600 को नोक्री देते हैं और करोर करोर रुपिया का बंदल पाथो सेटरजी का गर्ल फेन का घर से बरामध होता है आप लोग सोसिये शिक्षा मंत्री है देश को शिक्षा देना है लेकिन उनका मकान में उनका घर में नोतों का पहार होते है और आप लोग देखिये उनका उमर क्या है उस उमर में वो गाल्फ्रेन लेके घुमता है आप लोगक्सोऊसिया जो उमर में लोग भगबान का पास जाना समय होता है वो समय पाथ़ सेतरजी गाल्फ्रेन लेते है पटा नहीं कुण सा टेबलेट खाते है और जब पुलीस लेके जाते है तो ऐसे ओऊ-एसे सिंबल दिखाता है पुलीस को कि लाफ का सिंबल दिखाता है उनका जो उमर है वो समय पूरी जगनाथ में जाने का समय हैं मतोरा बिनदा बन का जगा मे जाने का समय हैं वो गालफरेन लेकर घूम रहा है आप लोग सोचिये जोरूर TMC का ओफिस में जोरूर कुछ टेबलेट होगा जिससे लोगों का उमर कम हो जाते हैं और गाल्फ्रेंड ले सकता है सत्तुर साल का उमर में भी भाई और बहरो आज स्त्रीनमुल क्या कर रहा है हमारा पूरा देश को हमारा पूरा पुरा पुस्चिब मंगला को सेग साजहन देशा बेक्तियू का हाथ में हवाला कर रहा है आप लोगों को मैं एक छोटा कहीनी बताऊंगा आज हमारे जब मैंने पहले मुख्धा मंत्री बना मेरा पास एक अफिसर ने एक फाइल लेके आया फाइल में क्या था मैंने ओफिसर को पूसा यह क्या फाइल है बुले सहाब यह मद्रसा स्कूल में तंखा देना है इसलिए आपका दस्ताख़ साहिए मैंने यह ओफिसर को पूसा मद्रसा का मतलब क्या होते है बुले सार स्कूल होते है मैंने officer को पूशा क्या मद्रसे से डक्तर बनते है बुले नहीं बनते है engineer बनते है बुले नहीं बनते है क्या बनते है बुले मुल्ला बनते है आप लोग देखिए मैंने officer को बोला क्या मुल्ला बनाने का काम क्या सरकार का है आप आज ही यह मुल्ला बनाने ओला धुकान बन कर दो सारे मद्रसा आज ही बन कर दो हमने सारा मद्रसा बन कर दिया हमने मद्रसा को स्कूल बनाया और स्कूल से आज दप्तर बन रहा है आज इंजिनियर बन रहा है हमने मुल्ला बनाने ओला धुकान हमने बन कर दिया साम में कि ऐसा नहीं सलेगा लेकिन मम्ता दीदी ओ कर सकता है नहीं कर सकता है किसलिए मम्ता दीदी को आपका भोट नहीं साहिए मम्ता दीदी को खाली साजहान का भोट साहिए मंता डीदी आपको लक्षमी भन्दा डेते हैं लेकिन संदेश खाली में ही आपका सन्मान हानी करने के लिए साध हान को लाइसेंस देते हैं माताओ और बहनों हमें ऐसा समाज नहीं साहिए हमें ऐसा समाज नहीं साहिए आज आप लोग देखिए हमारा साम में 30% मुसल्मान है 40% मैं मुसल्मान जादगा में जाता हूँ मैं मा को पूछता हूँ कि मा आप कैसे है आपना भालो मा बोलते है फाल तो सिलम लेकिन एक सब्ता आगे मेरा हस्बेन ने और एक सादी कर लिया अभी मैं दुखी दूग हूँ दूसरा का पास जाता हूँ नहीं नहीं मेरा हस्बेन ने दो सादी कर शुका है तिसरा का पास जाता हूँ मेरा हजबेन तीन साधी कर शुका है सोठा का पास जाता हो मेरा हजबेन सार साधी कर शुका है आप लोग बोलिए एक पटी को क्या सार सार साधी करना साहिए साहिए एक पटी को दोबारा साधी करना साहिए लेकिन आप लोग देखिए आज हमारा एक कोम का लोगों को एक नहीं दो नहीं तीन नहीं चार सार साधी करने का अनुमटी दिया जाते हैं इस बार आप लोग हमें सार सो सी दी जीए हमें चार सार साधी करना दुकान भी हमें बन करना है हम इस दुकान को भी हमें बन कर दूंगा भाई और बहनों हमारा देश में आज जो कुछ भी हो रहा है ये देश को ठीक करने के लिए हमें बहुत कुछ करना है इनुफर्म सिभील कोड लाना है हमारा देश में हमारा देश में मड्रसा सिख्षा का जगा में एक्शुल सिख्षा वेबस्ता लाना है हमारा देश में गरीबों के लिए काम करना है आज प्रधान मंत्री जी ने गरीब के लिए साउल भेशते है हर महिना हम फ्री पास के जी साउल मिलता हो असली घर में लक्षमी कुन भेशते है प्रधान मंत्री मोडी जी भेशते है हर महिना पास के जी साउल देते है हमको रहने के लिए हमारा हमारे लिए घर देते हैं लेकिन तिनमुल का डलालों ने ओ घर का पैसा भी खा जाता है गरीब को घर भी नहीं देते हैं भाई और बहनों माताओ को साल बनाने के लिए मोडी जी गैस देते हैं मोडी जी घर में जल देते हैं मोडी जी हमें इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन देते हैं मोडी जी गरीबों को सिकिच्चा के लिए हर साल पास लाख रुपिया आयुसमान भारत कार्ट देते हैं लेकिन हमारा पुस्सिम मांगला में हमारे मम्ता दीदी ने ये सब सारे स्कीम आप लोगों का पास आने नहीं देते हैं एक बार हमारा पुस्सिम मांगला में डाबुल इंजिन सरकार हो जाते हैं ना हर गरीब को मुकान भी मिलेगा हर गरीबों को जल से पानी भी मिलेगा हर गरीब को आयुशमान भारत कार्ट भी मिलेगा आज आप लोग जानते हैं हमारा में दुबारा असाम का बात बोलता हूं हमारा असाम एक सोता प्रडेज है लेकिन असाम में जब लेर्की हाए सेकेंडरी पास करते हैं उनको हम कॉलेज जाने के लिए सरकार से स्कूटी देता हूं लेर्की को की अंवार्सेटी परने के लिए कि एडमिशन व्री होटा है कि भीवोटे है छिठ टेल मैं जबी उस्रिवटे है और इनूबर्स उत सीटी में परने के लिए हमने पसीज हजार रूपिया लेर्की को हाथ खरसा भी हम लोग देता हूं लेकिन आज पुसीम मांगला में एतना रूपिया होने का बावजुद हमारा गरीब लोगों को स्कीम नहीं मिलते हैं मौथुरापूर में एतना बरिया मिठा पत्ता होते हैं लेकिन मिठा पत्ता को राखने के लिए आपका पास कॉल स्टोरेश का वेवस्ता भी नहीं है आप लोगों को डाम भी नहीं मिलते हैं इसलिए हमें अस्वक पूरकाईजी को जिताना है और मुथुरापूर का गरीब को आबास देना, मुथुरापूर का गरीब को आयुसमान महारत काड़ देना, मुथुरापूर में विकास का काम करना ये हमारा कर्टेप्ब होगा और ये सारे काम हम लोग करके दिखाऊंगा, भाई और बहनों एक बार अस्वक जी को आप लोग भोट दिजिए, तब हम गंगा सगर में भी नया ब्रीज बनाने का हम लोग काम करेगा, ये भी मैं आप लोगों को वादा करना साथा हूँ, आज आप लोग देखिए, हमारे हैं, अस्वक जी को भोट दिजिए, हम लोग ओभी ब्रीज बनाके आप लोगों को देने का हम लोग काम करेगा, भाई और बहनों, अस्वक को एक बार भोट दिजिए, मधुलापूर में मोदी जी का MP बनाईए, गरीब का लक्षमी भंदर भी 3000 रुपिया होगा, गरीब को रेशन भी मिलेगा बिना कटनी चटनी के, गरीब को PM अबास का मौकान मिलेगा, किसी को घोज देना नहीं है, मधुलापूर का गरीब को PM अबास, PM आयुस्मान भारत का कार्ड मिलेगा, पास लाख रुपिया तक हम सिकिच्छा कर पाएगा, और मधुलापूर का गरीब को हम लोग जल से पानी देने, नल से जल देने का भी हम लोग काम करेगा, भाई और बहनों, एक बार हमारा पुस्सिम मंगला में बीजेपी का सरकार बन जाते हैं ना, हम सेख साजहान जैसा लोगों को ऐसा ट्रिट्मेंट ढूंगा, कि संदेश काली का नाम भी ओलोक लेने का भविश्य में हिम्मत नहीं करेगा, ये भी हमारा आप लोगों से वादा है, भाई और बहनों, लास्ट ताइम, आप लोगों ने हमको बहुत भोट दिया, दो लाग भोट कम रह गिया, लेकिन साध हजार से सारे पास लाग भोट, मतलब आप लोगों ने हम लोगों को लास्ट सुनाओं में पास लाग भोट जादा दिया, इस पर खाली देर लाग भोट जादा दीजिए, और सोग जीट के दिल्ली पहुंच जाएगा, खाली देर लाग भोट जादा साइए, देगा की नहीं देगा देर लाग भोट, देना है की नहीं देना है, सन्देश खाली का बदला लेना है की नहीं लेना है, हमारे लक्षमी भान्नार तीन हजार रुपिया करना है कि नहीं करना है अगर करना है तो आप लोग सब मिलके असोग पुरकाईट को जिटाईए और राम लाला का असिर्वात से हम पस्सी मंगला में भी हम समाज का जो समाज का जो असूब सकती है सारे लोगों को हम हता के पस्सी मंगला में भी हम सनातनी संस्कार से देश को आगे लेके जाएगा ये मैं आप लोगों को बोलना साहूंगा आप लोगों ने मुझको मोका दिया आपनारा सबाई हमके दो सब्दों बोलार जो इनने सुविरा देलो और जो इन्ने आमें सबाई के धन्यवाद दिये आमार कठा ए जगाई सेश करे सी बहुत बहुत धन्यवाद जोई हिन बन्ने मातर हुँ अशंग धन्यवाद थियो मुक्ष मुंद्री सकते ऑ्साइब के वुने इन्ज अश्वाद जो अचो करने ड्साइब करे जтовिक दोलत हो बन्यां कर अगा लाद्ट स्व करने मातर हुआ है झीवाद एगाद मातर हुआ हिन्से है